ये जो वीडियो है काफ़ी ज़रूरी होने वाला है, क्योंकि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पूरी की पूरी जो घरेलू हिंसा से संबंधित शिकायत दर्ज की जाती है इसके बारे में बात करेंगे, पूरे कानूनी प्रावधानों की बात करेंगे और जो प्रक्रिया है शुरू से लेकर के अंत तक वो आपको किसी वीडियो में नहीं मिली होगी। हम इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने का करेंगे प्रयास। थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि मैं आपको सारे जो फैक्ट्स हैं प्लस जो सिचुएशन है, किस तरीके का जो प्रोसीजर प्रक्रिया वो पूरी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, जिसमें लग सकता है थोड़ा सा समय। पेशेंस दीजिए, आपको पूरी की पूरी जो जानकारी है घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, जिसका पूरा नाम है the protection of women from domestic violence act 2005 की जानकारी आपको मिलेगी। आपने शुरुआत की है अशोक पांडे के साथ, नए हैं आपको करना है सब्सक्राइब, जी हाँ, और साथ ही साथ किसी पर्सनल परेशानी के लिए भी अगर आप करना चाहें बात तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स मेंशन है। चलिए शुरुआत करते हैं और बात करते हैं आखिर प्रोसीडिंग क्या होती है। कानून तो ये कहता है, the protection of women from domestic violence act 2005 का जो कानून है वो ये कहता है कि 60 दिन के अंदर पूरी की पूरी जो प्रक्रिया है वो ख़त्म होनी चाहिए और सारा का सारा जो कोर्ट निर मतलब एप्लीकेशन से लेकर के, इंफॉर्मेशन से लेकर के और फाइनल ऑर्डर पास करने तक के लिए 60 दिन का समय दिया है। लेकिन आपको मालूम है इंडियन जुडिशरी में समय काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। इस हिसाब से 60 दिन तो मिनिमम समय हम मान लेते हैं, जनरली इसमें काम नहीं हो पाता है, इससे ज़्यादा का ही समय लग जाता है। कितना ज़्यादा थोड़े समय में बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं इंफॉर्मेशन से, जो कि धारा 4 में बताई गई है। अगर महिला के साथ किसी भी प्रकार से घरेलू हिंसा होती है, जो कि इकोनॉमिक फॉर्म ऑफ अब्यूज़ हो सकता है, डावरी की डिमांड हो सकती है, फिजिकल या मेंटल टॉर्चर हो सकता है, सेक्सुअल असॉल्ट हो सकता है, उसकी इच्छा नहीं है, सहमति नहीं है, फिर भी ज़बरदस्ती उसके साथ सेक्सुअल रिलेशन पति बनाने की कोशिश करे, कोई अन्य रिश्तेदार परिवार का बनाने की कोशिश करे तो सेक्सुअल ऑफेंस में आ जाएगा और वायलेंस में आ जाएगा। साथ ही साथ इकोनॉमिक या वर्बल फॉर्म ऑफ जो अब्यूज़ होता है, गाली गलौज करना या अभद्र भाषा का उपयोग करना, तो वो भी आ जाएगा। तो इसकी जानकारी देनी है धारा 4 के अंतर्गत। जानकारी कहाँ कहाँ दी जा सकती है? जानकारी 4 जगह पे जा सकती है। सबसे पहली आपका नज़दीकी लोकल पुलिस स्टेशन, दूसरा प्रोटेक्शन ऑफिसर, मैंने आपको बताया था प्रोटेक्शन ऑफिसर क्या होता है, क्या होती है D I R, domestic incident report, इसके पहले के कुछ वीडियो आप देखेंगे आपको जानकारी ज़रूर मिलेगी। साथ ही साथ जो सर्विस प्रोवाइडर होता है यानी एस पीज़, वहाँ पर भी आप शिकायत दर्ज करा सकते हैं या इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, तो ये धारा 4 के अंतर्गत होगा, और या कि डायरेक्ट मैजिस्ट्रेट कोर्ट को भी इंफॉर्मेशन आप दे सकते हैं। इसके बाद में होती है शिकायत, जो कि रूल 5 फॉर्म 1 के हिसाब से होती है, धारा 5 में बताया गया कंप्लेन। जो शिकायत है, शिकायत भी नहीं 4 अथॉरिटीज़ को हो सकती है, यानी protection officer, local police station, direct magistrate court या एस पीज़ को।
इसके बाद में जो कोर्ट में एप्लीकेशन जाती है, जब कोर्ट में एप्लीकेशन जाती है, चाहे वो फॉरवर्डिंग एप्लीकेशन हो एसपीज के थ्रू, यानी जो सर्विस प्रोवाइडर है उसके थ्रू हो, सर्विस प्रोवाइडर कुछ एनजीओज भी हो सकते हैं जो रजिस्टर होते हैं स्टेट गवर्नमेंट में, बेसिकली काम करते हैं महिलाओं के बच्चों के संरक्षण और उनके उत्थान के लिए। तो आप समझ सकते हैं ये एसपीज हैं जो रजिस्टर होते हैं राज्य सरकार के अंतर्गत। जो प्रोटेक्शन ऑफिसर है उनके थ्रू भी शिकायत जा सकती है, महिला के थ्रू डायरेक्ट शिकायत जा सकती है, या आप अपने वकील के द्वारा भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं, या लोकल पुलिस स्टेशन से भी एप्लीकेशन फॉरवर्ड हो सकती है, जो एप्लीकेशन धारा 12 के अंतर्गत होगी। तीन स्टेप हो गए। सबसे पहले इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन के बाद में शिकायत यानी कंप्लेंट, शिकायत यानी कंप्लेंट के बाद में आवेदन एप्लीकेशन जो धारा 12 में था, अब जज तक बात पहुंच गई है। जज के पास में जब आप धारा 12 की शिकायत दर्ज करते हैं घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के कानून के अंतर्गत, तो नोटिस भेजे जाते हैं। नोटिस या समन आप कह सकते हैं, एक तरीके से सूचना है, जो रिस्पोंडेंट है, प्रतिवादी है, उनको कोर्ट की तरफ से नोटिस जाता है कि भाई आप आइए, आप बताइए, आपने घरेलू हिंसा की है, आपके खिलाफ में ये शिकायत आई है, आपको जवाब देना पड़ेगा। अगर जो रिस्पोंडेंट है, जो प्रतिवादी हैं, वो कौन हो सकते हैं? हस्बैंड हो सकता है या परिवार के सदस्य, अन्य सदस्य भी हो सकते हैं। तो ये जो रिस्पोंडेंट्स हैं उन्हें कोर्ट के सामने अपीयरेंस देनी पड़ेगी, हाजिरी देनी पड़ेगी और अपना जवाब देना पड़ेगा कोर्ट के सामने, जो कंप्लेन एप्लीकेशन धारा 12 में महिला ने, विमेन ने, वाइफ ने की हुई है कोर्ट में। तो नोटिस गए। अगर मान लेते हैं कि नहीं आते, अगर परिवार के जो मेंबर्स हैं वो नहीं आते, तो एक्स पार्टी ऑर्डर होगा। एक्स पार्टी ऑर्डर का मतलब ये होता है कि अब उन्हें सुना नहीं जाएगा, और क्योंकि कोर्ट ने एक बार, दो बार, तीन बार शायद अपॉर्चुनिटी दी हो, अब वो कोर्ट के सामने नहीं उपस्थित हो रहे हैं, तो इस कंडीशन पर कोर्ट उसका निर्णय कर देगी, निष्करण कर देगी और ऑर्डर पास कर देगी, जो भी कोर्ट को सुटेबल ऑर्डर लगता है। या कि तीन दिन के बाद में जो एप्लीकेशन फाइल किया है, पार्टीज अपीयर होंगी कोर्ट में, तो जब अपीयरेंस होगी तो अपीयरेंस के बाद में मीडिएशन और काउंसलिंग का भी एक प्रोविजन है। जो काउंसलर होते हैं, ये स्पेशल काउंसलर अपॉइंट किए जाते हैं धारा 15 के अंतर्गत, जहां पे assistant family welfare expert assistance देते हैं, किसे महिला को देते हैं या जो रिस्पोंडेंट है उनके बीच में मीडिएशन के लिए भी ये काम करते हैं। तो काउंसलिंग की एक प्रक्रिया होती है जब जो रिस्पोंडेंट है, जो प्रतिवादी है, कोर्ट में होते हैं अपीयर, उसके बाद। मैंने आपको इंटरिम एप्लीकेशंस के बारे में बताया था जो कुछ तरीके की होती हैं, धारा 18, 19, 20, 21 और 22 में बताया गया है। प्रोटेक्शन ऑर्डर्स मिलते हैं। प्रोटेक्शन ऑर्डर का मतलब महिला को अगर पति बार-बार मारपीट करता है तो कोर्ट रोकथाम लगा सकती है, तो प्रोटेक्शन ऑर्डर कहलाता है। रेसिडेंस ऑर्डर मतलब आप उसे घर से बाहर नहीं निकाल सकते, महिला को उसके घर से शेयर्ड हाउस होल्ड एकोमोडेशन से बाहर नहीं निकाल सकते, चाहे वो रेंटेड है या खुद का है या सास ससुर की प्रॉपर्टी है, उससे आप बाहर नहीं निकाल सकते, तो उसके लिए रेसिडेंशियल ऑर्डर कोर्ट पास करती है।
रेसिडेंशियल के बाद में मान लीजिए बच्चे हैं तो बच्चे का केयर, प्रोटेक्शन, मेंटेनेंस किससे मिलेगा, तो किस तरीके से मिलेगा, इसके बारे में कोर्ट ऑर्डर पास कर सकती है। इसके बाद की जो जानकारी है वो मेंटेनेंस और कंपनसेशन से रिलेटेड है, जहां पर कोर्ट कंपनसेशन अवार्ड करती है, जो मुआवजे की रकम, क्योंकि अगर महिला के साथ में मारपीट की गई है या किसी अन्य तरीके से तो मुआवजा भी कोर्ट उसे दिलाती है और साथ-साथ हर महीने के जो खर्चे हैं कोर्ट उसका भी प्रावधान करती है, जो maintenance plus ex parte orders और जजमेंट्स के बारे में मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे जो कंडीशंस है, अगर नोटिस सर्व हुआ, नोटिस सर्व होने के बाद में काउंसलिंग और मीडिएशन की प्रक्रिया होती है, पार्टीज जवाब अपना सबमिट करती है, जो रिस्पोंडेंट प्रतिवादी होते हैं वो कोर्ट के समक्ष अपना जवाब प्रस्तुत करते हैं, जिसे हम लोग रिप्लाई भी कहते हैं या रिटन स्टेटमेंट भी कहते हैं। तो ये डब्ल्यू एस फाइल करने के बाद में इंट्रीम ऑर्डर्स के ऊपर जितनी भी एप्लीकेशंस हैं इंट्रीम ऑर्डर्स की जो अभी मैंने आपको बताई, वो सब कोर्ट डिसाइड करती है। और इसके बाद जो मामला लगता है कोर्ट के समक्ष वो लगता है एविडेंस एंड आर्ग्यूमेंट में। सबूत देने पड़ेंगे। किसे देने पड़ेंगे? महिला को देने पड़ेंगे। घरेलू हिंसा से संबंधित जो भी उसके पास उपलब्ध सबूत हैं वो सारे के सारे सबूत वो कोर्ट के समक्ष रखेगी। उसके ऊपर एग्जामिनेशन, क्रॉस एग्जामिनेशन कोर्ट का होता है, वकील जो दोनों पक्ष के हैं वो करते हैं एग्जामिनेशन, क्रॉस एग्जामिनेशन, और उसके बाद आर्ग्यूमेंट के ऊपर, बहस के ऊपर मामला लगता है। बहस के बाद फाइनल ऑर्डर कोर्ट के द्वारा पास किया जाता है और फाइनल ऑर्डर होने के बाद में क्या स्थिति बनती है? स्थिति बनती है कि अगर कोर्ट ने ऑर्डर कोई पास कर दिया और उसका वायलेशन जो रिस्पोंडेंट है, प्रतिवादी है, जो पति है या रिश्तेदार हैं जिन्होंने Domestic Violence महिला के प्रति किया था, यदि उसका उल्लंघन करते हैं कोर्ट के फाइनल ऑर्डर के बाद, तो धारा इकतीस, थर्टी वन, सेक्शन थर्टी वन के अंतर्गत एक पनिशेबल ऑफेंस है जहां पर बीस हजार रुपये तक का फाइन और एक साल तक का कारावास यानी इम्प्रिजनमेंट हो सकता है, जेल हो सकती है या दोनों हो सकती है। तो बीस हज़ार रुपये तक का फाइन और एक साल तक की जेल, जो कि पनिशेबल ऑफेंस है अंडर सेक्शन 31 में, अगर कोर्ट का ऑर्डर वायलेट होता है तो, मतलब कोर्ट का ऑर्डर मानना ही है, मैंडेटरी है, कंपलसरी है। दूसरी बात, अगर कोई एप्लीकेशन ऑफ अल्टरेशन है या डिस्चार्ज की एप्लीकेशन है या कोर्ट ने अगर डिस्चार्ज कर दिया तो बात ठीक है, अगर घरेलू हिंसा के मामले नहीं, क्योंकि कई बार मिसयूज़ भी होता है इस कानून का, तो यदि कोर्ट ने डिस्चार्ज कर दिया, दोषमुक्त कर दिया, तो फिर कोई बात नहीं, अपील की जा सकती है। अगर मान लीजिए आपको सजा हो गई, कोर्ट ने कुछ ऑर्डर ऐसा पास कर दिया जिसके अगेंस्ट में आप अब हायर कोर्ट जाना चाहते हो, तो आपके पास में समय रहेगा 30 दिन का, जहां पर आप अपनी अपील कर सकते हो। और ये अपील कहाँ पे होगी, क्योंकि अभी J M F C judicial magistrate first class court या मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट कोर्ट में आपका केस चल रहा था, जो एक तरीके से लोअर जुडिशरी होती है, तो अब उसके ऊपर का कोर्ट आपको जाना पड़ेगा जो होता है सेशन कोर्ट। तो अपील 30 दिन के अंदर आपको करनी है, सेशन कोर्ट में करनी है, और ये है पूरी की पूरी प्रक्रिया। शुरू से एक बार इन शॉर्ट में आपको फटाफट बताने की कोशिश करता हूँ। जो प्रोसीडिंग होगी 60 दिन के अंदर पूरी करनी पड़ेगी। इंफॉर्मेशन जो महिला Domestic Violence से संबंधित धारा 4 में देगी, जो शिकायत है, कंप्लेन है, सेक्शन 5 रूल 5 फॉर्म 1 के हिसाब से देगी। एप्लीकेशन जो जाएगी कोर्ट के समक्ष, मैजिस्ट्रेट कोर्ट के समक्ष धारा 12 में जाएगी। एप्लीकेशन जब कोर्ट के सामने जाएगी तो जो रिस्पोंडेंट है, प्रतिवादी है, उनको कोर्ट नोटिस सर्व करेगी, या कि वो आएंगे या कि वो नहीं आएंगे। अगर आते हैं तो अपीयरेंस देने के बाद में मीडिएशन और काउंसलिंग का एक प्रोसीजर चलता है। उसके बाद में अगर नहीं आते तो कोर्ट एक्स पार्टी ऑर्डर कर सकती है। एक्स पार्टी ऑर्डर अगर कोर्ट ने कर दिया तो बात खत्म हो गई, और अगर नहीं किया, अगर नोटिस सर्व हुए, अपीयरेंस हो गया, तो जवाब दावा प्रस्तुत किया जाता है, जिसे रिटन स्टेटमेंट या से भी कहा जाता है। जब आप जवाब फाइल करेंगे, यानी प्रतिवादी जब जवाब फाइल करेगा, उसके साथ ही साथ बहुत सारी जो इंटरिम एप्लीकेशंस होती हैं, प्रोटेक्शन संबंधित, मेंटेनेंस से संबंधित, कंपनसेशन संबंधित, चाइल्ड कस्टडी या कुछ और एप्लीकेशंस, कोर्ट वो सारी एप्लीकेशंस डिसाइड करेगी। इसके बाद आता है फाइनल स्टेज के पहले का एक प्रोसीजर, जहां पर सबूत देने पड़ेंगे महिला को भी जिसके साथ घरेलू हिंसा हुई है, और अगर रिस्पोंडेंट सबमिट करना चाहे तो वो, और उसके बाद में फिर होता है एग्जामिनेशन, क्रॉस एग्जामिनेशन, आर्ग्यूमेंट यानी बहस, और बहस के बाद फाइनल ऑर्डर। फाइनल ऑर्डर यदि कोर्ट ने कर दिया, उसका उल्लंघन किया जाए, धारा 31 के अंतर्गत पनिशेबल ऑफेंस है, जहां पर सजा का प्रावधान है 1 साल की सजा और बीस हजार रुपए जुर्माना या दोनों। और इसके साथ ही यदि कोर्ट ने आपको दोष मुक्त कर दिया, डिस्चार्ज कर दिया, तो फिर कोई बात नहीं, जो ऑपोजिट पार्टी रहेगी उसके पास में ऑप्शन है कि वो अपील कर सकती है। अपील कहां पे होगी? सेशन कोर्ट यानी हायर कोर्ट, और अपील का जो टाइम रहेगा वो रहेगा 30 दिन। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए। Domestic Violence की पूरी प्रक्रिया के बारे में हम लोगों ने इस पर्टिकुलर वीडियो में बात की, धारा 4 से लेकर के 31 तक। आपको जानकारी जरूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और साथ ही साथ यदि आपके कोई प्रश्न है तो आप प्रश्न भी कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। पूरी कोशिश मेरी आपको रहेगी आपके प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में ही देने की। किसी परेशानी के लिए बात करना चाहें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके भी आप मुझे बात कर सकते हैं। हमेशा आप कीमती महत्वपूर्ण आपका समय जो मुझे देते हैं, इसके लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद।